किसान साथियों नमस्कार। kalagehun के अद्भुत औषधीय गुणों के कारण आज देश भर में kalagehun kikheti चर्चा का विषय बनी हुई है। कुछ नया करने के इच्छुक किसान भाई गूगल पर kalagehun kikheti के तरीके, बीज, भाव व फायदों को लगातार सर्च कर रहे हैं। आज हम इस वीडियो में गूगल पर सर्च किए जा रहे समस्त बिंदुओं पर चर्चा करते हुए kalagehun के संबंध में किसान भाइयों की समस्त शंकाओं का समाधान करेंगे और ग्राम भावला, तहसील जायल, जिला nagaur, rajasthan के प्रगतिशील व नवाचारी किसान श्री हनुमान सिंह जी से kalagehun kikheti की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे, जो रेतीली बालू मिट्टी में सात से दस हजार रुपये प्रति क्विंटल बिकने वाले kalagehun की सफलतापूर्वक खेती कर रहे हैं। kalagehun का रंग हल्का काला, नीला व बैंगनी होता है। इस किस्म का विकास राष्ट्रीय कृषि खाद्य संस्थान मोहाली पंजाब द्वारा किया गया है। यह एक औषधीय अनाज है जिसमें एंथोसाइनिन तत्व की मात्रा सामान्य गेहूं से पंद्रह गुना अधिक होती है। एंथोसाइनिन के कारण एंटीऑक्सीडेंट व एंटीबायोटिक गुणों के कारण इस गेहूं का सेवन हार्ट अटैक, कैंसर, शुगर, घुटनों के दर्द व खून की कमी जैसी व्याधियों में कारगर सिद्ध होता है। मांग के अनुरूप इस गेहूं की पूर्ति कम होने के कारण देश भर में इस गेहूं की भारी मांग है। आइए श्री हनुमान सिंह जी से kalagehun kikheti के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करते हैं। अगर आप चैनल पर प्रथम बार आए हैं तो rajasthan की कृषि व बागवानी से संबंधित प्रामाणिक वीडियो देखने के लिए Green Rajasthan YouTube channel को सब्सक्राइब अवश्य करें। राम राम सा।
राम राम सा, राम राम सा।
क्या नाम है साहब आपको?
मानो हनुमान सिंह।
हनुमान सिंह जी। तो आप क्या काई खेती करी है?
आ kalagehun kikheti है।
kalagehun की।
हाँ।
तो kalagehun को बीज आपको तो लिया?
गुजरात।
गुजरात। अच्छा, तो kalagehun काई काम आवे?
खाने में काम आवे, शुगर बीपी।
शुगर बीपी में फायदो करे।
हाँ, कार कारगर है।
अच्छा अच्छा।
वैज्ञानिक कहे कि शुगर बीपी कारगर है।
अच्छा अच्छा। तो ये बहुत महंगा बिकता होला बस।
हाँ, महंगा बिके लेकिन अपने rajasthan बाहर है।
ये बाहर का राज्य में महंगा बिके।
हाँ, बाहर का राज्य महंगा बिके।
अच्छा, तो ये बीज को भाव कहाँ है?
बीज मैं तो ले गुजरात में दो सौ रुपया किलो, लेकिन पाली किसान है नाथुराम वाली जो दो हजार रुपया किलो बीज
अच्छा। अच्छा। दो हजार रुपया किलो
प्रति हाँ किलो।
अच्छा, तो अब तो महंगो आवे के बीज।
हाँ, क्योंकि तो महंगा है। अखबार में फोटो है, अखबार वकार लिखी हुई है।
अच्छा अच्छा। हाँ, फिर तो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। तो एक लिए खेत क्या तैयार करियो?
खेत तैयार काट हेरो काट दियो।
अच्छा।
खेत सही नॉर्मल मिट्टी है आपने तो।
हाँ हाँ हाँ।
भाई गार बालो हाँ रेतीली मिट्टी है आपने इनके मायने।
बालू रेतीली मिट्टी है आपने। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। और पचे सिंचाई वगैरह?
सिंचाई जो जिया बाकी गाँव में करा जिया हम करा या आठ सात आठ दस सिंचाई।
अच्छा। सात आठ सिंचाई हुए।
सात आठ हाँ पंद्रह बीस दिन।
पंद्रह बीस दिनों पानी दियो। अच्छा अच्छा।
तो बीज कतो लागे मैं बीघा को?
पंद्रह बीस किलो।
पंद्रह बीस किलो बीज लागे।
हाँ और सफ़ेद में लागे तीस सौ पैंतीस।
अच्छा तो बीज तो बहुत महंगो पड़ जाओ उधर।
महंगो पड़े तो बिके भी महंगो है।
अच्छा अच्छा तो बीके काई भाव पाचो?
मैं तो बीज बेचे दो सौ रुपया किलो के मायने।
दो सौ रुपये किलो मतलब बीज के रूप में बेच दियो।
किलो बीज के रूप में बेच दिए।
अच्छा फिर तो काफ़ी इनकम हो गई आपके। तो पिछले साल आपके कितना हुआ था गेहूँ?
फिर कई साल मारे चार पाँच कुंटल एक बीघा में हाँ।
चार पाँच क्विंटल। ज़रा बीस हज़ार रुपया क्विंटल बिक गो।
हाँ हाँ
एक लाख रुपया को बेच दियो।
हाँ।
कति ज़मीन पर आ चार पाँच क्विंटल?
मतलब तीन क्विंटल बेच दियो डेढ़ डेढ़ क्विंटल घर खान वास्ते रखियो। घर खावे घर वाली शुगर की मरीज़ है मैं भी खा लिया।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। तो बीमारियों में बचाव हो जाए यार।
हाँ बीमारी बचाव हो जाए घर की खेती हुए।
सही बात।
और यूरिया वगैरह डालो वो नहीं गोबर खाद।
हाँ हाँ। तो अब के कता बीघा में करियोड़ा आपके गेहूँ?
अब आठ बीघा में।
आठ बीघा में। तो लगभग चालीस क्विंटल हो जाए।
हाँ आठ सौ बत्तीस मतलब चालीस पैंतीस छत्तीस कुंटल के आसपास।
अच्छा अच्छा। फिर तो इनकम तो काफ़ी हो जाएगी इससे।
हाँ मैं तो आज चाहूँ किसान आने के नहीं दूँ ताकि बीज ले जावे।
अच्छा अच्छा।
लेकिन भाई आवे बारे बताऊँ भाई जो को किसान पाली को किसान दो हज़ार रुपया किलो ले रहे हो और मैं दो सौ रुपया किलो दूँ ताकि बीजो।
अच्छा। अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
भाई जब पैसा इससे ज़्यादा पैसा मिले और यहाँ कुचेरा के मायने ले गया दस हज़ार रुपया क्विंटल के मायने।
हाँ सही बात। अच्छा। दस हज़ार रुपये क्विंटल में बेच रहा
एक क्विंटल के मायने भेज हाँ बीच खाने वास्ते घर वाले का ही शुगर की मरीज़ ही।
अच्छा अच्छा।
जब मैंने बताया देखो देखियो कि और मान मैंने यार एक क्विंटल दो क्विंटल दो मैं साहब सेटा एक क्विंटल में पचास किलो ले दो।
हम्म हम्म।
तो मान दियो घर बढ़ायो भी है खायो भी है सब चीज़ बढ़िया है।
अच्छा। हाँ हाँ। तो उत्पादन भी वो बहुत बढ़िया हुआ चालीस क्विंटल और बीस हज़ार रुपया क्विंटल बिके तो आठ लाख को माल उगो।
बढ़िया है हाँ। हाँ।
अच्छा तो खाद के रूप में कहाँ दियो आप इनमें?
खाद के गोबर खाद देवा।
अच्छा।
शुरू के बाद गोबर खाद डाल दिया उसके बाद में की नहीं दिया सर डी वेस्ट कंपोजर है।
हाँ हाँ। अच्छा डी वेस्ट कंपोजर बनाया हुआ आपके?
कंपोजर बस हाँ बनाया हुआ है बस चला दूँ और खरपतवार हुआ है ये आँसू निकाल दिया।
अच्छा। हाँ हाँ। खरपतवार निकालना पड़े।
हाँ खरपतवार निकाल दिया।
अच्छा और यूरिया डीएपी वगैरह?
की नहीं दिया की नहीं दिया।
कुछ भी कौन दियो फिर भी उत्पादन बहुत बढ़िया हो जाए।
बढ़िया है।
अच्छा तो बीज अगर कोई चाहिए मान लो दूर कोई जयपुर या सीकर झुंझुनू या गुजरात में मान लो बीज कौन साइज़ है यूपी एमपी।
तो बीज हाँ बीज तैयार आप देवन किसान पहलो काम है बीज के वास्ते मना नहीं।
अच्छा। अच्छा बीज पहुंचा तो कौन सको ना?
नहीं कौन सा?
बीज तो यहाँ आकर ले जाना पड़ेगा।
हाँ बीज और कोई आओ बीज फ़ोन फ़ोन कर दे और ला दे बीज
अच्छा अच्छा अच्छा। बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ। और बाज़ार में तो महंगो बीज किसान लियार उगा भी कौन सके।
हाँ उगा कौन सके? क्यों अखबार के मायने मैं भी वीडियो दो हज़ार रुपये किलो अपन लिया कौन सा दो हज़ार रुपये किलो मायने?
सही बात है।
कि दो सौ रुपया देख नॉर्मल है आदमी भाई पंद्रह किलो भी तीन हज़ार को बीज है एक बीघा
हाँ हाँ हाँ। सही बात है। तो फिर तो किसानों के हित में आप काम कर रहे हैं।
हाँ।
अच्छा।
तो पानी में सात आठ पानी लागे।
सात आठ पानी जहाँ सब सफ़ेद गेहूँ में देवा बीस हिसाब में पानी।
और गो हाँ हाँ। खाद के रूप में गोबर खाद दियो।
गोबर खाद।
अच्छा और कोई दवाई वगैरह तो छांटने कौन पड़े?
नहीं, की दवाई नहीं छांटी मैं।
कोई बीमारी वगैरह भी कोनी में?
बीमारी है ही कोनी आपने। अरे भी हुए पहली बात है ही कोनी।
अच्छा। हम्म हम्म।
हुए तो आप यहाँ लहसुन की या मिर्ची की दवाई स्प्रे कोई कर दिया
अच्छा अच्छा।
या हींग वगैरह कर दिया अपने दवा कोई बीमारी नहीं आपने। बीमारी सिर्फ़ खरपतवार की है वो निकाल लेते हैं।
बीमारी कोनी? बिल्कुल साफ़ है साफ़ गाँव। तो लगाया कदा गेहूँ?
ये लगाया नवंबर में।
नवंबर में लगाया। कता नवंबर का?
देखो नवंबर एंड समझ लो या पच्चीस छब्बीस समझ लो।
पच्चीस छब्बीस को लगाया था। अच्छा पकेगी कब?
अभी भी एक महीना लेगी क्योंकि क्या होता है ये बीजते हैं जब तो उस समय तो ऐसे होता है जैसे खरपतवार है या ये गेहूँ है या घास है।
अच्छा घास के रूप में बढ़ता है ये।
हाँ हाँ घास के रूप में। ये तीन पानी चार पानी पाते हैं जब ये खड़ा हो जाता है जब मालूम पड़ता है ये गेहूँ है।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
अब तो लोग बात देखने भी आते हैं यार काले गेहूँ है।
हाँ मतलब मार्च मार्च एंड में या अप्रैल फ़र्स्ट में आ जाएँगे।
हाँ ये मार्च में आ जाएँगे।
अच्छा अच्छा। तो परंपरागत फ़सलों की खेती करने वाले किसान भाइयों को आप क्या सलाह देंगे?
मैं तो चाहूँगा खेती करें इनकी भी करें या आपने हाँ काले गेहूँ करें।
काला गेहूँ की।
जैसे मेरे अनार की खेती की हुई है जैविक है और जैतून की खेती की हुई है।
हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ। जैतून की है।
और अब लोग क्या किसान क्या करते हैं वो जैसे फिर पुरानी खेती रखते हैं रायड़ा हाँ हाँ बस वो अच्छी खेती करनी चाहिए सब्ज़ी की है आजकल वो सरकार दे रही है फार्म बोर्ड बनाओ बारिश का पानी इकट्ठा करो सब्ज़ी सब्ज़ी करो हाँ सब्ज़ी सब चीज़ मिलती है गवर्नमेंट दे रही है हर चीज़ में अभी बजट के अंदर आया हुआ है।
हम्म। हाँ वही परंपरागत रायड़ा गेहूँ करते थे हर साल। बिल्कुल हाँ। सब्सिडी मिल रही है। हम्म हम्म हम्म। सही बात है। हाँ अभी तो पूरा कृषि बजट ही है ये।
हाँ कृषि बजट अलग से ही है।
और जैविक खेती पर काफ़ी ज़ोर दिया गया है।
हाँ ज़ोर दिया है।
सही बात। और ड्रिप सिस्टम
लेकिन लोग क्या किसान क्या करता है अंधाधुंध वो कितना डाला यूरिया उसे पाँच किलो अपन ज़्यादा डालें ऐसा नहीं अपने
सही बात है। तो यूरिया और डीएपी का नुकसान भी होता है फ़सलों में?
फ़सलों में नुकसान होता है।
क्या नुकसान होता है?
फ़सलों में नुकसान होता है उसमें यूरिया डी रोग होते हैं ये सभी इसी रोग पहले रोग नहीं थे।
अच्छा अच्छा अच्छा।
आज से बीस साल बाद पहले रोग नहीं थे क्यों? लोग जानते नहीं थे यूरिया थे ही नहीं। अब ये यूरिया आ गया आपने डाला बीघे में दस किलो तो मैं देखता हूँ बारह किलो डालो।
हाँ हाँ हाँ। सही है। और ये हार्ट अटैक वगैरह ये ज़्यादा हो रहे हैं अभी?
ये सब इसी से होता है बीमारी यूरिया डीपी ये केमिकल से होती है।
अच्छा अच्छा। केमिकल कीटनाशक वगैरह ये सब डालने से।
हाँ मैं बीजता हूँ मेरे गाँव में घर वालों को बच्चों के लिए।
हम्म हम्म।
खरीफ में बाजरा में वो घर वाले उसमें कुछ यूरिया वगैरह कुछ नहीं डालता हूँ।
अच्छा। सही बात।
और मैं सबको यही सलाह देता हूँ भाई पूरी खेती मत करो लेकिन अपने घर के लिए बच्चों के लिए पाँच बीघा खेत में गेहूँ मूंग मोट बाजरी वो जैविक बनाओ।
हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। स्वास्थ्य के लिए सही है।
अपने घर के लिए बाकी बाद में आपको समस्या है कि जैसे ये गेहूँ चार कुंटल होते हैं वो दस कुंटल होते हैं।
हम्म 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 हम्म।
ये चार कुंटल करो, दो बीघे में करो, अपने बच्चों के लिए करो, घर बच्चों के लिए, घर वालों के लिए ये करो, बाकी आप मर्ज़ी करो।
सही बात है। हम्म हम्म। वर्तमान में kalagehun kikheti बहुत ही कम किसानों द्वारा की जा रही है, जिससे बाजार में kalagehun की भारी मांग है। kalagehun के औषधीय गुणों को देखते हुए देश की नामी खाद्य व दवा निर्माता कंपनियां किसानों से सीधे कांटेक्ट कर रही है। अतः kalagehun kikheti से सामान्य गेहूं से चार से पाँच गुना अधिक लाभ प्राप्त किया जा सकता है। अगर आपको kalagehun का पूर्णतः ऑर्गेनिक तरीके से उत्पादित बीज चाहिए तो आप श्री हनुमान सिंह जी से बात करके बीज प्राप्त कर सकते हैं। इनका गांव भावला जिला मुख्यालय nagaur से बावन किलोमीटर व तहसील मुख्यालय जायल से इकतालीस किलोमीटर दूर है। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी उपयोगी लगे तो इसी प्रकार के प्रामाणिक वीडियो प्राप्त करने के लिए Green Rajasthan youtube channel को सब्सक्राइब अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।